हम स्टार्ट करते हैं Dynamics का chapter number nine central orbits. First definition है सेंट्रल ऑर्बिट की कि सेंट्रल ऑर्बिट क्या होता है कि जब भी कोई पार्टिकल किसी प्लेन के अंदर मूव कर रहा होता है किसी ना किसी फोर्स के अंडर, और वो फोर्स हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट के टुवार्ड्स लग रहा होता है, तो उस फोर्स के कारण वो पार्टिकल मूव करके जो पाथ डिस्क्राइब करेगा उस पाथ को बोला जाता है सेंट्रल ऑर्बिट। जैसे एग्जाम्पल करते हैं कि मान लेते हैं ये सन है और ये है हमारा प्लेनेट अर्थ। अब अर्थ क्या कर रही होती है, सन के अराउंड एक प्लेन के अंदर मूव कर रही होती है, एक फिक्स सॉरी एक फोर्स के अंडर, और ये फोर्स जिस फोर्स के अंडर ये अर्थ है सन के अराउंड मूव कर रही होती है, वो फोर्स हमेशा इस सन के टुवार्ड्स लग रहा होता है, जहाँ ये जो सन है वो फिक्स रहता है और जो सभी के सभी प्लेनेट्स हैं जैसे हमारी अर्थ ही है वो इसके अराउंड मूव कर रही होती है। तो ये तो एक तरह का फिक्स्ड पॉइंट हो गया और अर्थ इसके अराउंड मूव कर रही है, ये हमारा पार्टिकल हो गया। तो ये अर्थ क्या कर रही है, एक प्लेन के अंदर एक फोर्स के अंडर इस सन के अराउंड मूव कर रही है और ये जो फोर्स है वो इस सन के टुवार्ड्स लग रहा है और ये अर्थ उस फोर्स के अंडर मूव करके एक पाथ डिस्क्राइब कर रही है। इस पाथ को बोला जाता है सेंट्रल ऑर्बिट। सेंट्रल ऑर्बिट की डेफिनेशन है the path described by the particle moving in a plane, कि कोई पार्टिकल है प्लेन के अंदर मूव कर रहा है और वो जो पाथ डिस्क्राइब करेगा under the action of a force, force के एक्शन के कारण, which is always directed towards a fixed point, और फोर्स और वो फोर्स है वो फिक्स्ड पॉइंट के टुवार्ड्स डायरेक्टेड होता है, तो इस पाथ को बोला जाता है सेंट्रल ऑर्बिट। और इस फिक्स्ड पॉइंट को बोला जाता है सेंटर ऑफ सेंट्रल फोर्स, जहां सेंट्रल फोर्स क्या होगा, जिस फोर्स के कारण ये जो पार्टिकल है वो मूव कर पा रहा है इस फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट, और जो फोर्स इस फिक्स्ड पॉइंट के टुवार्ड्स लग रहा है उस फोर्स को बोला जाता है central force. The force which is directed towards the fixed point and under which the particle is moving in a plane is called central force. कि वो फोर्स जो इस फिक्स्ड पॉइंट के टुवार्ड्स लग रहा है और जिस फोर्स के कारण ये जो पार्टिकल है वो फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट मूव कर पा रहा है, उस फोर्स को बोला जाता है सेंट्रल फोर्स और इस फिक्स्ड पॉइंट को बोला जाता है centre of central force. The fixed point is called centre of central force. तो ये तीन टर्म हो गई आपकी, सेंट्रल ऑर्बिट क्या होता है, सेंट्रल फोर्स क्या होता है और सेंटर ऑफ सेंट्रल फोर्स क्या होता है।